क्या Savi ईशान से करेगी अपने प्यार का इजहार? क्या चिन्मय का सच आएगा सबके सामने? मैं हूं खुशी सिंह और आप सभी का स्वागत करती हूं telly tashan पर। गुम है किसी के प्यार के आने वाले एपिसोड में हम देखेंगे कि Savi उस होटल में पहुंच जाती है जहां शिखा चिन्मय से मिलने जाती है। आगे हम देखेंगे कि जो चिन्मय है वो शिखा को काफी डराते और धमकाते हुए दिखाई देगा और यहाँ पर शिखा काफी ज्यादा डरी और सहमी हुई दिखाई देगी। आगे कहानी में हम देखेंगे कि Savi को ईशान फोन करता है, वो भी शिखा के फोन से। तब सभी को पता चलता है कि शिखा जो है वो घर पहुंच गई है। यहाँ Savi घर पहुंचते ही शिखा से पूछती है कि क्या आज वो बाहर गई थी, पर शिखा यहाँ उससे झूठ बोलते हुए नजर आती है। वो कहती है कि आज वो कहीं पर भी बाहर नहीं गई थी। तभी Savi उससे कहती है कि अगर आपकी ज़िंदगी में कोई भी दिक्कत है तो आप वो चीज़ मुझसे शेयर कर सकती हैं। आगे की कहानी में हम देखेंगे कि ईशान Savi को समझाते हुए दिखाई देगा। वो Savi को कहेगा कि उसे सभी चीज़ों को इग्नोर कर कर, सभी चीज़ों को छोड़कर सिर्फ और सिर्फ अपने पढ़ाई पर ध्यान देनी चाहिए। कहानी आगे बढ़ेगी और हम देखेंगे कि यहाँ पर रीवा और Savi दोनों ही ईशान के प्यार में खोई हुई नजर आएंगी। आगे की कहानी में हम देखेंगे कि यहाँ पर सभी घर वाले कहेंगे कि इस बार गुड़ी ईशान को लगानी चाहिए, पर ईशान इस बात को इनकार कर देगा। वो कहेगा कि घर में इतने बड़े लोग के होने के बाद भी मैं गुड़ी नहीं लगा सकता, घर में बड़े लोग को गुड़ी लगानी चाहिए। पर घर वाले उसे समझाएंगे और कहेंगे कि इस बार गुड़ी ईशान और रीवा को लगाना चाहिए। आगे अस्मिता हमें अक्का साहेब को समझाती हुई नजर आएगी। वो कहेगी कि गुड़ी हमें ईशान और Savi को लगानी देनी चाहिए, कहीं ये बहुत बड़ी गलती तो नहीं हो रही हमसे, क्योंकि कुछ साल पहले चिन्मय जो था वो वनवास पर चला गया था और कहीं ऐसा ही ईशान के साथ भी ना हो जाए। एक नया प्रोमो भी सामने आ रहा है जहां हम देखेंगे Savi जो है वो ईशान को प्रपोज करने वाली है, Savi ईशान को अपने दिल की बात बताने वाली है। तो दोस्तों आपको क्या लगता है, क्या Savi के प्यार को ईशान कर लेगा एक्सेप्ट या तोड़ देगा उसका दिल? ये हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। आगे की अपडेट्स के लिए बने रहे हमारे चैनल telly tashan के साथ।